जय हिंद। जिस कौम या खानदान ने अपने देश और धर्म के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर कर दिया, जिस धर्म के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह साहब ने अपने दो साहबजादों को दीवार में चुने जाने की खबर के बाद भी अपने और दो बेटों को धर्म युद्ध लड़ने के लिए मैदान में भेज दिया और वे शहीद हो गए, उन गुरु गोविंद सिंह के अनुयायियों ने धर्म और राष्ट्र विरोधी किसी भी ताकत से कभी समझौता नहीं किया। देश की आज़ादी में सर्वाधिक कुर्बानी सिख कौम ने दी। आज भी यह माना जाता है कि जहां कृपाण लिए सिख खड़ा है वहां अन्याय और अत्याचार हो ही नहीं सकता, वहां देश विरोधी व सनातन धर्म विरोधी सर नहीं उठा सकता। ऐसी बहादुर और वतन परस्त कौम का खुद को रहनुमा बताकर भारत के विरुद्ध बात करने वालों की रगों में किसी सिख का खून हो या हो ही नहीं सकता। मेरा इशारा पन्नू की ओर है। खालिस्तानी आतंकवादी और सिख फॉर जस्टिस का मुखिया गुरुपंत पतवंत सिंह पन्नू ने एक बार फिर बंदर घुड़की दी है और कहा है कि 16-17 नवंबर को अयोध्या में निर्मित राम मंदिर को बम से उड़ा दिया जाएगा। उसने कहा है कि हिंदुत्ववादी विचारधारा की जन्मस्थली अयोध्या की वह नींव हिला देगा। दहशतगर्दों का खुद को बाप बताने वाला पन्नू इससे पहले भी धमकी दे चुका था कि 1 से 19 नवंबर के बीच एयर इंडिया की फ्लाइट से लोग यात्रा न करें क्योंकि इसमें विस्फोट किया जाएगा। इसका कारण नवंबर उन्नीस सौ चौरासी में हुए सिख विरोधी दंगे को बताया गया था। पन्नू, तेरी इस धमकी का हम भारतवासियों पर कोई असर पड़ने वाला नहीं है। तेरे जैसे लोगों के बारे में ही हमारे यहाँ एक कहावत है कि हाथी अपनी चाल चलता है, कुत्ते भौंकते रहते हैं। तेरे भौंकने का हम हिंदुस्तानियों पर कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि हम जानते हैं कि तू जिसकी जुबान बोल रहा है उस पाकिस्तान और भारत विरोधी देशों की औकात भी हम सबको पता है। अरे कमबख्त, जिस पाकिस्तान का तू कुत्ता हो रखा है उस पाकिस्तान ने भारत माँ के लाल और सिख माता पिता की संतान शहीद आजम भगत सिंह को स्वतंत्रता संग्राम सेनानी नहीं बल्कि आतंकवादी साबित करने की कोशिश की है। पाकिस्तान के हिस्से वाले पंजाब की सरकार की तरफ से हाई कोर्ट में कहा गया है कि लाहौर के शादमान चौक का नाम भगत सिंह रखने से उसे आपत्ति है। यहाँ शहीद भगत सिंह की प्रतिमा लगाने की योजना रद्द कर दी गई है। पाकिस्तानियों का मानना है कि भगत सिंह की उपमहाद्वीप के स्वतंत्रता संग्राम में कोई भूमिका नहीं है। वह क्रांतिकारी नहीं बल्कि आतंकवादी थे, क्योंकि उन्होंने एक ब्रिटिश पुलिस अधिकारी की हत्या की थी। बदले में उन्हें उनके दोस्तों के साथ फांसी पर लटका दिया गया था। वह एक अपराधी थे। अपराधी को शहीद कहना अपमानजनक और इस्लाम में शहीद की अवधारणा का जानबूझकर अपमान करना है। सुन और पढ़ पन्नू, तेरा आका पाकिस्तान क्या कह रहा है। जिस सिख बिरादरी के रहनुमाई का तू दावा करता है, उसी बिरादरी के 22 साल के गबरू जवान शहीद भगत सिंह ने देश की तरुणाई को जगाने के लिए और देश की आज़ादी के लिए हंसते हंसते फांसी का फंदा चूम लिया था।
पन्नू, तू उस कौम का हो ही नहीं सकता। तू पता कर और अपना डीएनए चेक करवा। तू कहता है ना कि कनाडा में रहने वाले भारत समर्थकों को कनाडा छोड़ देना चाहिए, तूने ही वहां देवालयों पर हमले करवाए। इसके विरोध में भारत के सिखों ने दिल्ली में कनाडा दूतावास के सामने जबरदस्त प्रदर्शन किया। यह प्रदर्शन कनाडा के विरुद्ध नहीं बल्कि पन्नू तेरे और तेरे खालिस्तान समर्थकों के विरुद्ध था। सुरक्षित बिल में रहकर भारत के शेरों को ललकारने वाले उल्लू के पट्टे, चूहे, बंदर गुड़ की मत दे। भारत और यहाँ आकर रह कर देख कि तेरा और तुझे समर्थन देने वालों का सिख बिरादरी के लोग ही नहीं बल्कि सभी धर्म के अनुयायी क्या हश्र करते हैं। गुरु पतवंत सिंह उर्फ पन्नू, तेरे जैसे मीर जाफर और जयचंद हमारे हिंदुस्तान में समय समय पर जन्म लेते रहे हैं, लेकिन उन्हें उनके जीवित रहते और मौत के बाद भी किसी ने अच्छा नहीं कहा, बल्कि सब ने उनके नाम पर सिर्फ थूका है। और हाँ, एक बात अंत में मैं ज़रूर कहूँगा कि जो लोग पन्नू जैसे गद्दारों को समर्थन देते हैं उन्हें संभल जाना चाहिए, क्योंकि जिस दिन उनका भांडा फूटे फूटेगा उस दिन उनका सब कुछ तबाह हो जाएगा। जिन हाथों में भी खेल रहे हैं वह हाथ उनके अंतिम संस्कार में भी शामिल होने से परहेज करेंगे। हम उस महाद्वीप में रहते हैं जहां अपने भाई रावण और परिवार का वध करने में प्रमुख भूमिका निभाने वाले विभीषण भले ही मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम के सबसे बड़े सहयोगी और साधु थे, लेकिन उन्हें देशद्रोही व कुलद्रोही मानकर आज भी लोग अपने बच्चों का नाम विभीषण के नाम पर रखना पसंद नहीं करते। इसलिए होश में आ जाएं पन्नू और उनके हम प्याले हम निवाले। जय सीताराम, जय राधेश्याम, जय हिंद, जय भारत।